हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका Sulekha ki रसोई ब्लॉग में। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक नई रेसिपी। आज हम बनाने वाले हैं suji ke gulab jamun. suji ke gulab jamun बनाने के लिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने एक कटोरी चीनी ले लिया है। चीनी करीब 250 ग्राम की, अगर नाप तौल के लेंगे तो 250 ग्राम है। और यहाँ पे मैंने नाप के एक कटोरी पानी भी डाल दिया है। तो इसे अच्छे से हम पकाएंगे, इसकी चाशनी बनाएंगे। तो यहाँ पे इसको हम पकाएंगे। अभी हमारी चाशनी बनके तैयार नहीं हुई है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे इसे हमें और 10 मिनट के लिए पकाना है। और गैस को हमने मीडियम कर दिया है, ज़्यादा हाई नहीं रखा है, लो टू मीडियम पे रखा है। तो यहाँ पे हम चाशनी बनाएंगे। अगर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें, ताकि हमारी वीडियो की सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। तो यहाँ पे हमारी चाशनी बनके तैयार हो गई है, आप देख सकते हो। गैस को हमने कर दिया है ऑफ। तो बस इसी तरह से हम चाशनी को ढक के छोड़ देंगे। चाशनी तो हमारी परफेक्ट बन के तैयार हुई है, हमें कुछ भी नहीं करना है। गैस को हमने बंद कर दिया। अब यहाँ पे डालेंगे हम इलायची पाउडर। हमारे पास तो इलायची पाउडर नहीं था तो हमने इलायची को कूट के डाल दिया है। अगर आपके पास इलायची पाउडर है तो आप एक पिंच इलायची, इलायची पाउडर डाल सकते हैं। तो यहाँ पे इसे हम ढक के छोड़ देंगे और चलेंगे कढ़ाई की तरफ, क्योंकि हमें यहाँ सूजी का गुलाब जामुन बनाना है। तो पहले उसका डो तैयार करेंगे हम। तो यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच घी। घी को हमें गर्म नहीं करना है, बस चमचे की मदद से इसी तरह से फैला देना है कढ़ाई में। हमें घी को गर्म बिल्कुल भी नहीं करना है। कढ़ाई गर्म है तो घी अपने आप पिघल जा रही है। तो इसमें डाल देंगे हम दूध। दूध हमने करीब आधा लीटर लिया है, आप देख सकते हो। तो सभी दूध को, दूध को इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे हम। हमें दूध को भी नहीं पकाना, हमने थोड़ा सा दूध इसमें से बचा लिया है क्योंकि बाद में ज़रूरत पड़ सकती है दूध की। तो दूध को हम दो मिनट के लिए इसी तरह से चलाएंगे। हमें दूध को पकाना नहीं है, बस थोड़ा सा हल्का गुनगुना करना है। इसी तरह से दूध को हम चलाते रहेंगे और गैस को हम लो टू मीडियम रखेंगे, ना हाई रखेंगे ना एकदम स्लो रखेंगे, लो टू मीडियम रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने नाप के सूजी भी ले लिया है। सूजी हमारी आधी कटोरी है, आप देख सकते हो, यानी कि आधी कप सूजी है। तो सूजी को हम थोड़ा थोड़ा करके अपने जो दूध का बैटर है हमारा उसमें डालते जाएंगे। सूजी को इकट्ठा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डालना है ताकि सूजी में लम्स ना हो, गुठलियाँ ना बने। अगर गुठलियाँ बन जाएंगी तो आपके गुलाब जामुन अच्छे नहीं बनेंगे। तो सूजी जो है उसे थोड़ा थोड़ा करके डालें और चमचे से हिलाते रहें आप। इसी तरह से सूजी को थोड़ा थोड़ा करके डाल दें और इसे हिलाते रहें। आप देख सकते हो सूजी जो हमारी थी वो एक डो के फॉर्म में तैयार होने लगी है, गाढ़ी हो गई है। तो सूजी अभी दो मिनट में अपने आप फूल के एक डो की तरह बन जाएगी। उसे बिल्कुल भी हमें कुछ नहीं करना है। लेकिन फ्रेंड्स गैस को हमें लो टू मीडियम रखना है, हाई बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो यहाँ पे मुझे लग रहा है दूध की ज़रूरत थोड़ी और पड़ी है तो मैंने थोड़ा सा दूध और डाल दिया है, आप देख सकते हो, क्योंकि सूजी हमारी तुरंत ही गाढ़ी हो गई थी। तो यहाँ पे हम कढ़ाई को पकड़ लेंगे और अच्छे से इसे मथेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना रह जाएं, कोई भी गुठलियाँ ना रह जाएं। अच्छे से ये जो हमारी सूजी है ये आटे की तरह तैयार हो जाए।
तो आपको अभी हम दिखाएँगे ये बिल्कुल ही जैसे हमारा बाहर का सीमा पाउडर रहता है, जो हम गोलगप्पे बनाने के लिए मावा तैयार करते हैं, ये बिल्कुल ही उसी तरह के रहते हैं गुलाब जामुन बनाने के लिए। तो आपको कुछ भी नहीं करना, आप बस इसी तरह से आटा बना लें, बहुत ही बढ़िया आटा बन के तैयार होगा फ्रेंड्स। तो आप बिल्कुल भी टेंशन मत लें कि आपके पास मावा नहीं है, आपके पास गुलाब जामुन का पाउडर नहीं है, आप इस तरह से बना सकते हो बहुत ईजिली सिर्फ एक कप सूजी से, और बहुत ही अच्छा गुलाब जामुन बन के तैयार होगा। आपको पता भी नहीं लगेगा कि ये हमारा गुलाब जामुन सूजी का बना हुआ है। तो इसी तरह से जो हमारे डो हैं उन्हें हम निकाल देंगे एक बर्तन में और 10 मिनट के लिए इसे ढक के छोड़ देंगे ताकि अच्छे से सेट हो सके। तो यहाँ पे तो अभी हम निकाल रहे हैं, आपको दिखाएंगे कि ये बिल्कुल ही डो के फॉर्म में तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसे हम ढक के छोड़ देंगे करीब 10-5 मिनट के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। तो यहाँ पे हमारा 10-5 मिनट हो चुका है, 10 मिनट हो चुका है आराम से। आप देख सकते हो जो हमारा डो है अच्छे से हाथ भी उसमें जा रहे हैं, जल नहीं रहा है, गर्म नहीं है ज़्यादा। तो इसे हम थोड़ा सा मसलेंगे अच्छे से, बिल्कुल ही आटे की तरह मसल मसल के लगाएंगे। अभी तो हमारा जो डो है फ्रेंड्स वो थोड़ा बहुत नीचे से गर्म है, आप देख सकते हो मेरा हाथ भी नहीं उसमें जा रहा है। तो डो को हमें गरम गरम ही मसल मसल के लगाना है, इसे बिल्कुल भी ठंडा नहीं करना है। इसी तरह से मसल मसल के हम लगा लेंगे डो को। आप देख सकते हो जो हमारा डो है बहुत अच्छे से तैयार हो चुका है। इसे हमें ज़्यादा हार्ड नहीं करना है, अगर आप हार्ड करोगे तो आपका जो गुलाब जामुन रहेगा तेल में जाते ही फट जाएगा। तो आटे को आप बिल्कुल ही नरम लें, इसे बिल्कुल भी हार्ड ना करें। आप देख सकते हो बिल्कुल ही खोए की तरह दिख रहा है ये, मावे की तरह। ये लग ही नहीं रहा है कि ये सूजी है। मैंने तो अपने हाथ में छुआ, मुझे पता ही नहीं चला कि ये सूजी का है। और फ्रेंड्स बहुत ही बढ़िया गुलाब जामुन बन के तैयार होगा, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे इसे हम बहुत देर तक मसलेंगे ताकि ये बहुत अच्छे से सेट हो जाए, बिल्कुल भी ये गुठलियाँ ना इसमें रह जाएँ, कुछ भी ना रह जाए। तो इसी तरह से हमें मसल मसल के इसको सेट कर लेना है अच्छे से, आटे के डो में कर लेना है। तो आप देख सकते हो हमने इसे आटे के डो में कर लिया है, बहुत अच्छे से ये सेट हो चुका है। तो इसे हम थोड़ा सा और मसलेंगे ताकि ये बिल्कुल भी फटे नहीं, जो हमारे गुलाब जामुन है तेल में जाने के बाद फटे नहीं और बहुत अच्छे बने। तो इसलिए थोड़ा सा इसको मसल लेंगे। इसको हमने आटा लगा के तैयार कर दिया, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे जो ये आटा है इसको हम छोटा-छोटा लोइया काट लेंगे क्योंकि इसके बनाने हमें गुलाब जामुन। तो यहाँ पे हल्के हाथों से हम इसके रोल कर देंगे, गोल गोल शेप देंगे। फ्रेंड्स आज हम एक कप आधे कप सूजी में दो तरह के गुलाब जामुन बना के दिखाएंगे और बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होते हैं। तो आप ज़रूर रेसिपी ट्राई करें। तो आप देख सकते हो जो हमारे बाउल हैं बहुत अच्छे से बन के तैयार हो गए हैं। तो आपको शेप जो मर्ज़ी वो देना है, आप लंबे शेप में बना लो, छेने की तरह या इस तरह से बना लो। तो हम यहाँ पे आज आपको दोनों तरह के बना के दिखाएंगे क्योंकि हम दोनों तरह के बनाने वाले हैं।
आपको पता भी नहीं चलेगा आपके घर पे मेहमान आए हैं, कुछ भी है तो आप इजीली अपने घर पे एक कप दूध, एक कप सूजी से बना सकते हो और किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने सूजी का गुलाब जामुन बनाया है। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमने दो तरह के शेप दिए हैं इसमें। तो इसी तरह से हम अपने सारे गोले बना लेंगे जो भी है। तो आप देख सकते हो हमने यहाँ पे सारे बना लिए हैं। हमने चार पांच बनाया है लंबे शेप का और बाकी सारे गोल गोल बना के रख लिए हैं। तो इसको अब हम फ्राई करेंगे। कढ़ाई हमारी बहुत अच्छे से गर्म है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पे एक बाउल डाल के हम चेक कर कर लेंगे कि हमारी कढ़ाई अच्छे से गर्म है कि नहीं। एक साइड हमने चाशनी रख दिया है। चाशनी को हमने गैस नहीं ऑन किया, बस इसी तरह से रखा हुआ है गैस पे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारी जो जो तेल है बहुत अच्छे से गर्म हो चुकी है। उसमें अब हम सारे बाउल डालेंगे। पहले इसको निकाल के बाहर कर लेंगे। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलें। तो इसको हम निकाल लेंगे बाहर। बहुत अच्छे से फूल गया है। अब हम डालेंगे अपने जो गुलाब जामुन है जो हमने बना के रखे हैं। तो इन्हें एक एक करके हम डाल देंगे तेल में। अभी थोड़ी देर बाद थोड़ी देर बाद आप देखना बहुत अच्छे गुलाब जामुन बन के तैयार होंगे। तेल में सारे जाते ही ना अपने आप से ये फूटेंगे नहीं, कुछ भी नहीं होंगे। आप जैसे मर्ज़ी वैसे इन्हें चलाते रहो, कुछ भी नहीं होने वाला। आप देख सकते हो हमने सारे गुलाब जामुन डाल दिए हैं। अब हम थोड़ा सा इन्हें पलटे की मदद से नीचे से प्रेस करेंगे ताकि ये चिपके नहीं। वैसे भी ये चिपके नहीं है बिल्कुल भी, तो हम इन्हें नहीं डिस्टर्ब करेंगे, छोड़ देंगे इसी तरह से। थोड़ी देर बाद इन्हें हम चला लेंगे। तो आप देख सकते हो हल्का हल्का ब्राउन हो गया हमारा जो गुलाब जामुन है। तो इन्हें थोड़ा सा हम चला देंगे ताकि ये अच्छे से दोनों तरफ सिक जाए, बिल्कुल भी किसी तरफ कच्चा ना रहे। तो इसी तरह से इसे हम चला देंगे। आपका गुलाब जामुन इजीली बनके तैयार है, आप देख सकते हो। अगर आपको बनाना है तो आप दो मिनट में झटपट सूजी का डो बनाइए, झटपट चाशनी बना के फटाफट गुलाब जामुन बना के इंजॉय कीजिए। बहुत ही बढ़िया गुलाब जामुन बन के तैयार होता है फ्रेंड्स। तो आज ये रेसिपी जो हम लेके आए हैं बहुत ही ईजिली। अगर घर में हमारे पास नहीं है कोई सामान, हमारा गुलाब जामुन खाने का मन कर रहा है, कुछ भी अलग खाने का मन कर रहा है, तो हम फटाफट बना सकते हैं। बस थोड़ा सा दिमाग लगाने की ज़रूरत है और कुछ भी नहीं। आप देख सकते हो हमारे जो गुलाब जामुन है बहुत अच्छे से ये हल्के ब्राउन हो चुके हैं। थोड़ा सा इन्हें हम और ब्राउन करेंगे ताकि ये चाशनी में जाने के बाद बहुत ही अच्छे अच्छे दिखें। तो यहाँ पे हमने इसे बहुत अच्छे से ब्राउन कर लिया, आप देख सकते हो। तो इसे हम निकाल लेंगे दूसरे बर्तन में। इसे हम बिल्कुल भी ब्राउन नहीं करेंगे क्योंकि इतना बहुत अच्छे से सिक गया है ये चारों तरफ।
तो बस इसी तरह से हम सारे गुलाब जामुन निकाल लेंगे और आपको दिखाएँगे पास से कि इसकी जो भी गुलाब जामुन की लोइयाँ हमने काटी थी, बिल्कुल भी एक भी फटी नहीं है, कहीं से भी क्रैक नहीं है, कुछ भी नहीं है, बहुत अच्छी बन के तैयार हुई है। अगर आपका डो सही रहेगा फ्रेंड्स, डो को आप जितना मसलोगे उतना ही बढ़िया आपका गुलाब जामुन बन के तैयार होगा। तो आप देख सकते हो एक भी लोइया फटी नहीं है, किसी भी तरह से क्रैक नहीं है, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही अच्छे बन के तैयार हुए हैं। तो इन्हें हम डुबोएंगे चाशनी में, फिर देखते हैं ये कितने बड़े बड़े होते हैं फूल के, क्योंकि ये चाशनी में जाने के बाद चाशनी जब पी लेंगे तो बहुत अच्छे हो जाएंगे। तो यहाँ पे तैयार है हमारी चाशनी। अब इन्हें एक एक करके हम सारे गुलाब जामुन को चाशनी में डुबो देंगे। तो आप देख सकते हो झटपट गुलाब जामुन बन के तैयार है। हमें बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं करना है। तो इन्हें हम थोड़ी देर के लिए ढक के छोड़ देंगे दस पंद्रह मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से चाशनी पी जाए। तो यहाँ पे हमने इन्हें ढक के छोड़ दिया है, आप देख सकते हो। दस पंद्रह मिनट के बाद फ्रेंड्स ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है। सभी गुलाब जामुन ने चाशनी पी लिया, आप देख सकते हो। और ये अच्छे से जाके नीचे बैठ गए हैं, क्योंकि इन्होंने चाशनी पी लिया तो ये नीचे बैठ गए क्योंकि वज़न हो गए। तो यहाँ पे आपको हम सर्व करके भी दिखाएंगे। तो एक एक गुलाब जामुन को हम निकाल लेंगे। आपको पता भी नहीं पड़ रहा होगा कि ये गुलाब जामुन जो है सूजी का बना है, क्योंकि suji ke gulab jamun मावे के गुलाब जामुन से भी बढ़िया दिख रहे हैं और बढ़िया बने भी हैं, खाने में भी बहुत टेस्टी है। तो इन पे थोड़ी सी हम बादाम डाल देंगे ताकि देखने में अच्छा लगे। गार्निश कर देंगे ताकि थोड़ा सा बढ़िया लगे, मार्केट की तरह दिखे। तो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे हमने सभी गुलाब जामुन में एक एक करके बादाम डाल दिए हैं। बादाम को कट करके आप देख सकते हो, पास से भी दिखाएंगे आपको कितने बढ़िया गुलाब जामुन। ये जो हमारे गुलाब जामुन है बिल्कुल ही परफेक्ट छेना साइज में बने हैं। तो आपको हम एक कट करके भी दिखाएंगे कि कितने सॉफ्ट है हमारे गुलाब जामुन, आप देख सकते हो। अंदर से बिल्कुल ही मावे की तरह दिख रहे हैं, बिल्कुल भी आपको नहीं लग रहा है कि सूजी का गुलाब जामुन है। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि हमारा रेसिपी कैसा था, और आप भी ज़रूर ट्राई करें। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, ढेर सारा प्यार दें friends. Okay friends, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में नई रेसिपी के साथ। आज के लिए इतना ही। Okay friends.